नमस्कार, मैं हूं आपके साथ रोहित और आप देख रहे हैं NMF news. wayanad में लैंडस्लाइड के बाद 300 से ज्यादा लोगों की जान चली गई है, हजारों लोग लापता हैं, तमाम का पोस्टमार्टम हो चुका है और तमाम शवों की पहचान की जा रही है। हर तरफ त्राहिमाम मचा हुआ है। ऐसे में सांसद rahul gandhi पहुंचे wayanad. जी हां, 2019 में वहां से सांसद चुने गए थे और फिर 2024 में भी वहां से सांसद चुने गए। हालांकि उन्होंने wayanad 2024 में इस्तीफा दे दिया। अब priyanka gandhi उपचुनाव लड़ने के लिए तैयार हैं, इसीलिए भाई बहन पहुंचे wayanad. हालांकि जब खूब फजीहत हो गई, हादसे के 3 दिन बाद दोनों भाई बहन दिल्ली से wayanad पहुंचते हैं। फिर होता है फोटोशूट। वही rahul gandhi और priyanka gandhi फोटोशूट कराते हैं जो लगातार pm modi पर कैमराजीवी होने का आरोप लगाते हैं। और इसी फोटोशूट को लेकर अब congress की प्रवक्ता ragini nayak बुरी तरीके से फंस गई हैं और उन्होंने एक ट्वीट किया है। ट्वीट के बाद ragini nayak ने जो कुछ कहा है, लोगों ने उनकी क्लास लगा दी है और उनके ट्वीट के बाद rahul gandhi और priyanka gandhi की फजीहत हुई है। ragini nayak की फजीहत तो हुई ही हुई है। आपको सबसे पहले ragini nayak ने अपने ट्वीट में क्या कुछ कहा है वो दिखाते हैं और उसके बाद उस पर लोगों ने क्या कुछ प्रतिक्रियाएं दी हैं वो दिखाते हैं। तो ragini nayak अपने ट्वीट में तस्वीर पोस्ट करती हैं जिसमें priyanka gandhi नजर आती हैं, एक बेटी को अपनी छाती से लगाए हुए, और दूसरी तस्वीर में rahul gandhi नजर आते हैं, तमाम पीड़ितों को अपने से वो पास में खड़े कर रहे हैं और चिपटाए हुए हैं। ऐसे में ragini nayak इन दोनों तस्वीरों को शेयर करते हुए रामायण की एक चौपाई लिखती हैं, परहित सरस धर्म नहीं भाई, पर पीड़ा सम नहीं अधमाई। यही धर्म राहुल-प्रियंका निभा रहे हैं। अब ragini nayak ने यह ट्वीट किया, अच्छी बात है कि उनके दो बड़े नेता wayanad पहुंचे और लोगों का दुख दर्द बांटा, लेकिन इसी फोटोशूट पर अब लोग बौखला गए हैं और कह रहे हैं कि इस तरीके से पीड़ा बांटी जाती है। तमाम कमेंट्स हैं। दिनेश चौधरी लिखते हैं, सहानुभूति के लिए तो रामचरितमानस की चौपाइयों का उपयोग किया जाएगा, लेकिन जब लड़ाई लड़ने की बात आएगी तो सुप्रीम कोर्ट में भगवान राम को काल्पनिक बताने वाला एफिडेविट भी congress पार्टी जमा करके आएगी। तंज किया है दिनेश चौधरी ने कि रामचरितमानस की चौपाई आप कह रहे हैं यहां पर, और दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट में राम को काल्पनिक बताने के लिए एफिडेविट देते हैं आप लोग। डॉक्टर चौधरी अपने ट्वीट में लिखते हैं, फोटो खिंचाना छोड़ दें, ये दोनों कुछ नहीं कर रहे हैं, कैमरामैन की पूरी फौज लेकर गए हैं ये लोग। आरएसएस जब उसी दिन पहुंच सकती है तो इनको वहां पहुंचने में लकवा मार जाता है क्या? ये तो अभी यहां से चुनाव लड़ना है तो wayanad जाते भी नहीं है।
दिनेश पंत लिखते हैं, परहित नहीं स्वहित मैडम, वो वहां से चुनाव जो लड़ना है परहित के लिए 25 कैमरामैन की फौज लेकर फोटोशूट नहीं कराया जाता। परहित देखना है तो उन आरएसएस के स्वयंसेवकों को देखिए जो आपदा के लिए wayanad में जुटे हुए हैं। तो इस तरीके से ये तमाम ट्वीट हैं। डी पोस्टर नाम के यूजर लिखते हैं, 25 से अधिक कैमरामैन पहले पहुंचा दिए और फिर पहुंचे हैं। हिमांशु लिखते हैं, काश केंद्र सरकार द्वारा दिए गए अलर्ट से पहले ही राज्य सरकार जाग गई होती तो इतने मासूमों को यह पीड़ा ना उठानी पड़ती। तो ये तमाम यूजर ने ragini nayak के ट्वीट पर उन्हें प्रतिक्रिया दी है और लोगों ने कहा है कि दीदी priyanka gandhi को wayanad से उपचुनाव लड़ना है इसीलिए पहुंच गई हैं। और उन्होंने तंज मारते हुए कई लोगों ने यह भी कहा कि एक तरफ राम को काल्पनिक बताते हैं, दूसरी तरफ लड़ाई लड़ने की बात आती है तो रामचरितमानस की चौपाई चेप देते हैं। और कुछ लोगों ने तो यहां तक कह दिया कि दर्द बांटने से पहले 25 कैमरामैन भेज दिए, उसके बाद दर्द बांटने पहुंचे हैं ताकि तस्वीरें अच्छी आएं। हालांकि दर्द बांटना कोई गलत बात नहीं है, rahul gandhi priyanka gandhi पहुंचे इसकी तारीफ भी है, लेकिन ये तारीफ तब कहां चली जाती है जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हादसे के बाद किसी घटनास्थल पर पहुंचते हैं, वो चाहे रेल हादसा हो या कोई बड़ा हादसा हो, और वहां पर लोगों से मिलते हैं, उनकी तस्वीरें वायरल होती हैं। तब यही कांग्रेसी कहते हैं कि pm modi कैमरा जीवी हैं और वो फोटो खिंचाने गए थे। वहीं जब अपने rahul gandhi priyanka gandhi, जिन्हें जननायक भी congress कहती है, वो पहुंच जाएं तो वो पीड़ा बांटने पहुंचे हैं। तो इसी डबल स्टैंडर्ड को लेकर लोगों ने ragini nayak की क्लास लगा दी और rahul gandhi और priyanka gandhi की भी फजीहत कर दी और लोगों ने बता दिया कि चुनाव लड़ना है इसीलिए पहुंची हैं priyanka gandhi और उनके भाई rahul gandhi. बहरहाल आपको बता दें कि अभी तक wayanad में जिस तरीके से हादसा हुआ है, तमाम लोगों की जानें जा चुकी हैं, राहत बचाव कार्य जारी है और लोग अब दुआ कर रहे हैं, प्रार्थना कर रहे हैं कि सब कुछ ठीक हो और लोग सुरक्षित वहां से निकल सकें। बहरहाल आगे जो अपडेट आएगी वो आप तक जरूर पहुंचाएंगे। अभी जिस तरीके से ragini nayak ने ट्वीट किया जिस पर लोगों ने उन्हें जवाब दिया और rahul gandhi और priyanka gandhi की क्लास लगा दी, उस पर आपकी राय क्या है कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बने रहें हमारे साथ। नमस्कार।